मुल्क करना चाहिए अफरा तफरी का माहौल बनाना चाहते हैं तंग ये फसाद की राजनीती करना चाहते हैं हिंदु मुस्लिम बढ़वारा करके अंग्रेजों वाली राजनीती खेलकर बढ़ बाटो और राज करो तक्सीम दरो और राज करो वो वाली राजनीती अपनाते हैं इन्होंने फसास करने के लिए मुझे जैरूर्ष भाणर बेखोगे इन्सा का जब खून बहा कर जान करदожет की विर्ट甫 अपना बना करते हैं नजर आएंगे हम ही नजर आएंगे तुम ऐसे जियालों से जब भी अपने घर को जला कर देखें यह हमारे देश का लुफान कर रहे हैं और यह देश का लुफान हमसे परबास नहीं है इसनी परबास की बगार एक से डीवारी फिर्वान की बगार और मैं तो पूरे दिम्मेदारी से कहता हूं के इसला तर देखें गेरो घ्र होगे तुम ऐसे हो जीयालों से जब भी अपने घर को जला कर देखें यह हमारे देश का लुफान कर रहे हैं और यह देश का लुफान हमसे परदाश्ट नहीं होता है इसकी हम धंड की पर्वाह किये बगार एक से च्वारिस की पर्वाह किये बगार और मैं तो पूरे जिम्म मैं इसे कहता हूँ कि इंशाओला कर्वियू की पर्वाह किये बगार भी हमेशी तरह खड़े होगे लगा के देख लो लोग नहीं पाओगे जोंके जैश के इस भक्तों का बजबाह है जैश के खतारों देखिना पाओगे हमको ही तुम में मारे वतन पाओगे हमको ही तुम में मारे वतन नसरत को जब दिन से मिचा कर देखिने की समझने की कोशिश तो कर लो अगर जरा से भी इंसारियत होगी जरा से भी इमारतारी को बेर दिल में होगी तो तुम एत्रास करने पर मजबूर हो जाओगे कि हिंदुस्तान का मुसल्मान सरहा वो खौम है जो अपने देश से प्यार करती है क्योंकि इसे मौका मिला था जा सकती थी लेकिन अपने वतन की महपत में जंगे ससात सहे तक्रीफे सही बेज़ा किया सही लेकिन अपना वतन छोड़ना घवारा नहीं हाईदा दिखाते की कुशिश कर रहा हूँ उसकी फितरत में सच है सच ही बोलेगा उसकी फितरत में सच है मेरी फितरत में सच है बन तो हमेशा सच बोलता हम अलहम्दोरिल्ला उसकी फितरत में सच है सच ही बोलेगा आईने को जब दे उठा कर देखो हासिल में बस जीरो ही रह जाएगा हासिल में कैसे पाकिस्तान चले जाओ इतना मैं जरूर कहूंगा कि इस लड़ाई को इस चत्तों जहत को जीसने के लिए C.A.A. उनको वापस कराने के लिए N.R.C. मुल्क में लागू ना हो इसके लिए जे जरूरी है मैं और वापस क्था है कि आपने भी तरीख है कि कार प्रशल करें सोला हमें अपनी जबान लारब रहर रखने हैं हकूमत से हमें बात-चीज करनी चाहिए संझाने कि कोशश करनी चाहिए उन्होंने अभी तक इतने इ法िज़ाज हो रहे हैं उन्होंने अभी तक किसी से बात करने की कोशिश नहीं की, इस पर लानत भेजने को दिल चाता है, कि हिंदुस्तान की जन्ता परिशाद है, संतों पर बैठ भी है, लानत है तुम अपने एवानों में बैठ कर एश कर रहे हो, और फिर कहने हो, कि सबका साथ, सबका विकास, मुझे हटाना चाहते हो, मुसल्मान को हटाओगे तुम्हेर बस बचे कर जाए, और बात मुसल्मान की नहीं है, इस मक्त मुसल्मानों से ज्यादा हमारे गैर मुसलिम भाई हमारे साथ खड़े हुए है, और पूरे हिंदुस्तान में, इस C.A.A. के खिराफ को ही उतलाई मैं उन तबाव अपने हिंदु भाईयों को तहे जिरी से मुपार बात पेश करता हूँ, कि इतने जालिब से इसके लोखियों के खिलाफ उन्हों रेक्दर कसी है, और उनके खिलाफ पड़े होने का काम लिया, तो मुसल्मानों से ज्यादा है, इसको मैंने की कोशिश की है, कि हासल में बस जीरो ही रह जाएगा, टोटल में जब मुझे घटा कर देगा, हासल में बस जीरो ही रह जाएगा, तो बगर जीरो नहीं बनता चाहता हो, हमारे बाद तो वहना क्लाम नहीं चाहता, हासल में बस जीरो ही रह जाएगा, टोटल में जब मुझे घटा कर देगा तेड़ी चाल चलोगे तो पश्ता होगे जब तेड़े कानून बना कर देखो तेश में अपने अमनों अमाहो हर जाने तो दंगे ससात कराते हैं कभी गाय के नाप पर नहीं नहीं सित्रे खड़े करते और आज आलम यह है कि हमारे मुल्क का चमड़ा कौड़ियों के भाव हो गया है और बाहर से चमड़ा आयाद करना पर रहा है इंपोर्ट करना पर रहा है लानस है हम अपना एक्सपर्ट करते थे और अब तुम्हें इंपोर्ट करना पर रहा है यह हलत देश की बनादी है अभी हमरे महमुद पराचा साहब ने तफसील से बताया कि इनने देश को किस गगार तक पुपचा दिया है बर्बादी के किस गगार तक पुपचा दिया है तो देश में अमनों अमा हो हर जाने कि कब तुम ये तहरी चला कर देखो दंगे फजाद की तहरी के तो चलाई है एक बार अमनों अमान काइन करने की तहरी चला कर देखो तुम्हें भी अच्छा देगा तुम्हारी भी बेचादिया दूर होंगी और मुसल्मान के साथ जिस दिन मुसल्मान को तो समझने की कोशिश कर लोगे उस दिन तुम्हारा तरीका भी बजल जाएगा उस दिन तुम्हारी सुपान भी बजल जाएगा बेटी बचाओ बेटी बढ़ाओ लगाते ना और बेटी के साथ हो क्या रहा है कौन कर रहा है अरो मैं गैसा हूँ अगर बेटी को बलात कार से बचाना है तो इस्लामी कानुन नाफिस करो आधात बहुत करो कि सट खाना हो के तक बलात कार बेटी बचाना है ठासी होने का नाम नहीं दे रही है जूट बोलते है बेटी बचाओ बेटी बढ़ाओ वाबों को कब तुम तावीर में लाकर देखोगे चल पाओगे तुम भी किसनी दूर तलक रस्ते से कर मुझे हटा कर देखो तुम को ही तुम में मारे बतन है पाओगे हमको ही तुम में मारे बतन नफरत को जब दिल से मिचा कर दे इमानकारी से हमने सबर किया तुम ने बहुत फिर चलाएं तंगा कराने की कोशिक की फर्दा कराने की कोशिक की लेकिन हमने अपने मुल्क में अमनों अमान तुनाय रखने के लिए कोई रियक्शन ने इसको मैं ने कहने निशाना चूटे कोशिक की तुम चूखेगा हर बार निशाना चूखेगा जब भी हवा में तीर चला कर देखो और इस बार का तीर वापस होगया चलाया था किसमें है और तो के बड़े हंदर्द बड़े तीन कला किसनी लगे आए थे सुबरा मनियम स्वावी की बेटी को कहीं तलाग ना होना तुम ऐसे उजियानों से तुम ऐसे उजियानों से तुम एसे उजियानों लाल कले की तरस देख लो लाल कले से तख्रीर करने का बड़ा शौक है लेकर यह लाल किला दिया किसने हम ही नजर आएंगे तुम को हर जाने तारी उठा कर देखूश हमें नदर आएंगे तुमको हर जाने हिंद की जप्तारी उठा कर देखो